लास्ट टाइम गाला कॉइन के अंदर मैंने ये रेंज मार्क करके आपको दिया था, जहां से आप देख सकते हो ऑलरेडी एक काफी अच्छा जंप हमें देखने को मिला एंड ऑलमोस्ट यहाँ से हम लोगों ने लगभग 18 से 20% का प्रॉफिट बनाया। अब करंटली Gala games को अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक अप ट्रेंड यहाँ पे फॉर्म कर रखा है, ठीक है। एंड अगर आप इसको ऊपर वाली ट्रेंड लाइन को यहाँ से हटाते हो तो आपको यहाँ पे एक असेंडिंग ट्रेंड की तरह पैटर्न देखने को मिल जाएगा जो कि यहाँ पे फॉर्म हो रहा है। अब देखो बहुत हायर चांसेस हैं कि अगर प्राइस इस लेवल को फोर आवर चार्ट के अंदर ऊपर की साइड ब्रेकआउट करता है, यहाँ पे ब्रेकआउट हमें देखने को मिलता है, तो एक कंटिन्यू रैली हमें ऊपर की देखने को यहाँ से मिल जाए। अब ये लेवल कौन सा है तो अच्छे से इस लेवल को मार्क कर लो, zero point zero two eight three six dollar का ये लेवल है, जिसके ऊपर अगर फोर आवर कैंडल यहाँ पे क्लोजिंग होगी और बुलिश होगी तो कहीं ना कहीं एक अच्छी बाइंग यहाँ पे बन सकती है। बट अगर हम बात करें अभी बाइंग करना है तो किस तरीके से करें, तो दो तरीके हैं। पहला, अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक हैमर कैंडल यहाँ पे फॉर्म हो चुकी है एंड दूसरी कैंडल ग्रीन यहाँ पे बनती हुई दिख रही है। अब सिंपल सी चीज है, अगर दूसरी कैंडल यहाँ पे ग्रीन यहाँ पे बुलिश बनती है तो भी कहीं ना कहीं एक एंट्री हमारी बन सकती है, इसको हम इस लेवल के बाद ले सकते हैं। अगर हम यहाँ पे लेवल को ध्यान से देखें तो zero point zero two six six five dollar, अगर इसके ऊपर भी फोर आवर कैंडल बन जाती है तो भी एक अच्छा मौका यहाँ पे रहेगा एंट्री लेने का। एंड यहाँ पे भी हम एक एंट्री ले सकते हैं स्टॉप लॉस यहाँ का लगा के एक लॉन्ग की एंट्री, ठीक है। अभी थोड़ा रिस्की ट्रेड रहेगा, इसलिए मैं यही कहूंगा अगर आपको कम रिस्क वाले लेना है तो ब्रेकआउट के बाद लो, एंड अगर आपको ज्यादा रिस्क चाहिए बट रिटर्न भी ज्यादा चाहिए तो आप यहाँ पे अभी भी एंट्री ले सकते हो नीचे का स्टॉप लॉस लगाकर। बाकी डेली चार्ट के हिसाब से कौन से इसके बाय लेवल्स हैं, कहाँ पे मेरे बाय ऑर्डर प्लेस हो रखे हैं, वो मैं आपके साथ आज यहाँ पे शेयर करूंगा। साथ ही बात करेंगे हम लोग म्यूबी कॉइन, स्टेक्स कॉइन और यहाँ पे एक्सचेंजेस के बारे में कि कौन-कौन से एक्सचेंजेस बंद हो गए हैं एंड कहां-कहां से फंड हम निकाल सकते हैं। उसके बाद अपडेट लेंगे बिटकॉइन और इथेरियम का और देखेंगे कि बिटकॉइन को लेके क्या अपडेट है, बिटकॉइन कहां तक करेक्शन ले सकता है। तो इंपॉर्टेंट वीडियो है, लास्ट तक देखिएगा एंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक भी कर देना। स्टार्ट करते हैं वीडियो को हम लोग गाला कॉइन के साथ ही। ऑल ओवर सारा अपडेट तो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही यहाँ पे दे दिया गाला कॉइन का। बट अगर हम बात करें डेली चार्ट की तो यहाँ पे दो लेवल्स इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, जहाँ पे मेरे बाय ऑर्डर मैंने आपको पहले ही बताया था ऑलरेडी प्लेस्ड है। पहला लेवल है ये वाला करंटली, जहाँ से एक जंप ऑलरेडी आ चुका है which is zero point zero two three three dollars का लेवल है। इस पे आप एक बाय ऑर्डर स्पॉट में ला के छोड़ सकते हो, वो आपकी मर्जी है टोटली। मैंने छोड़ा है तो मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दिया। दूसरा जो मेरा बाइंग ऑर्डर है यहाँ पे Gala games के अंदर, वो यहाँ पे मैंने छोड़ा हुआ है स्पॉट के अंदर which is zero point zero one two five eight dollars and ये भी एक लॉन्ग टर्म एंट्री मिली है यहाँ पे गाला कॉइन के अंदर। तो इस चीज का बहुत खास तौर पर ध्यान रखना, जब हम इस टाइप के बाय ऑर्डर स्पॉट में ला के छोड़ते हैं तो वो हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए होता है, शॉर्ट टर्म के लिए ऐसा करना थोड़ा रिस्की यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है जब मार्केट क्रैश कर रही होती है तो कहाँ पे रुकेगी किसी को नहीं पता होता। That's why थोड़ा रिस्की हो जाता है अगर आप ट्रेड वाइज देखोगे तो। बट स्पॉट के अंदर ऐसे ऑर्डर्स ला के हम छोड़ सकते हैं और जैसे जंप आता है तो वहाँ पे हम शॉर्ट टर्म में ही प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और नहीं आता जंप उस समय पे तो हम लॉन्ग टर्म होल्डिंग उसको रख सकते हैं अगर हमारा बाय हो गया स्पॉट के अंदर, क्योंकि इन the end हमारे अच्छे सपोर्ट लेवल के ऊपर ही हमने बाइंग करी है। Now next बात करें अगर हम बिटकॉइन के बारे में, तो करंटली जो फियर और ग्रीड इंडेक्स है वो 64 के ऊपर आ चुका है, जो कि काफी अच्छी बात है। 65 के अंदर हो तो ऐसा लगता है कि हाँ मार्केट अच्छी दिख रही है, यहाँ से एक अपसाइड मूवमेंट भी आ सकता है। अगर ये यहाँ पे 60 के अंदर जाता है तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बनेगी। एंड रिसेंटली अगर आप चार्ट देखोगे बिटकॉइन का तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा बिटकॉइन एक काफी अच्छे सपोर्ट के ऊपर है एंड डेली चार्ट के अंदर भी यहाँ पे हमें एक सपोर्ट बनता हुआ दिख रहा है। वहीं फोर आवर के अंदर ऑलरेडी यहाँ पे नीचे की साइड अच्छी खासी विक आई है, लिक्विडेशन हो चुकी है लॉन्ग सी एंड यहाँ से प्राइस ऊपर जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब देखो यहाँ पे एंट्री किस टाइप से बनेगी, तो एक लेवल है यहाँ पे forty three thousand four hundred seventy two dollar का लगभग, ठीक है। अगर इसके ऊपर ये वाली कैंडल क्लोजिंग यहाँ पे होती है, जो कैंडल अभी बन रही है फोर आवर की, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हम एंट्री कर सकते हैं। बट उससे पहले एंट्री लेना मेरे हिसाब से थोड़ा रिस्की रहेगा, क्योंकि चांसेस रहेंगे कि प्राइस यहाँ से और फॉल कर जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप ध्यान से देखोगे चार्ट को तो एक डबल टॉप बना के ये लंबा फॉल हमें देखने को मिला है। अब फॉल कहाँ पे रुकता है वो प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है। That's why मैं ये स्ट्रेटजी यूज करता हूँ कि अगर प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक करती है ये वाली कैंडल तो मैं यहाँ पे एंटर करने जाऊंगा रेट के अंदर, बाय के अंदर, अदरवाइज यहाँ पे नहीं जाऊंगा। वहीं बात करें इथेरियम की, तो इथेरियम ने एक अच्छा रिटेस्ट यहाँ पे दिखाया है। अगर आप करंटली प्राइस को देखोगे तो ये वाला लेवल लास्ट टाइम ब्रेकआउट हुआ था एंड वहां पे एक बुलिश कैंडल हमें देखने को ऑलरेडी मिल चुकी है इथेरियम के अंदर। तो कहीं ना कहीं अगर हमें बाइंग ही करनी है तो मेरे हिसाब से बिटकॉइन से अच्छा इथेरियम एक ऑप्शन है, क्योंकि एक परफेक्ट रिटेस्ट हमें यहाँ पे होता हुआ दिख रहा है। एक बाइंग यहाँ पे बन रही है इथेरियम के अंदर according to four hour chart and according to this breakout, ठीक है। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज हमें ध्यान रखना है कि इथेरियम के मेरे बाइंग लेवल कौन से हैं। देखो यहाँ पे तो मैंने पहले ही बाइंग ऑर्डर लगा के छोड़ दिया था, जो कि मेरा फिल नहीं हुआ, बट मैं यहाँ पे बाइंग कर रहा हूँ क्योंकि ये ऑर्डर थोड़ा सा ऊपर से निकल गया यहाँ पे। एंड दूसरा बाइंग ऑर्डर मेरा यहाँ पे लगा हुआ है, जिसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर रहा हूँ, यहाँ पे कर लिया है, लगभग twenty one hundred forty three dollar पे कर लिया है। एंड तीसरा buying order nineteen hundred four dollar के आसपास मैंने यहाँ पे कर लिया है। तो ये तीन बाइंग ऑर्डर है मेरे इथेरियम के अंदर, जो कि अगर फिल होता है तो मुझे लगता है अच्छा खासा प्रॉफिट मुझे इथेरियम के अंदर हो सकता है। वहीं बात करें अब आप स्टेक्स कॉइन के बारे में, तो स्टेक्स कॉइन के अंदर भी मैंने कुछ ऑर्डर्स लगाए हैं, जहाँ पे आप देख सकते हो one point two zero one six dollar, ये एक मेरा बाइंग ऑर्डर है, जो अगर मुझे लगता है कि स्टेक्स के अंदर प्लेस हो जाता है तो काफी अच्छा जंप मिल सकता है। मैं ये बोलूंगा कि इसके ऊपर, इसके थोड़ा ऊपर ही ना बाइंग ऑर्डर लगाना, मैंने लेवल्स को मार्क कर देता हूँ, बट यहाँ पर बहुत सारे बाय ऑर्डर्स लगे होते हैं तो प्राइस थोड़ा ऊपर से ही जंप ले लेता है, जैसे यहाँ पे लिया, ठीक है। तो वही चीज आपको करनी है, थोड़ा ऊपर ऑर्डर लाना है, जैसे कि one point two zero one six का लेवल मैंने आपको दिया है, तो 1.24 के आसपास अपना बाइंग ऑर्डर ला सकते हैं। इस टाइप से लगाते हैं, मैं ऐसे ही करता हूँ, ऑर्डर्स आपको नहीं बताता हूँ एग्जैक्टली, मैं आपको लेवल्स बता देता हूँ, उसके ऊपर ही थोड़ा यहाँ पे ऑर्डर लगाना चाहिए मेरे हिसाब से।
उसके बाद नेक्स्ट लेवल जो है वो है यहाँ पे 0.5793 डॉलर्स का, जो कि मेरा बाइंग ऑर्डर यहाँ पे एक और प्लेस हो रखा है, ठीक है। अब मैंने बाइंग ऑर्डर्स इतनी नीचे लगा रखे हैं तो जाहिर सी बात है मैंने प्रॉफिट बुकिंग तो करी होगी मार्केट के अंदर। सो यस, मैंने प्रॉफिट बुकिंग करी है। प्रॉफिट बुकिंग मैंने किस कॉइन के अंदर करी है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, I don't think बार बार बताने की जरूरत है। जो ऑलरेडी कॉइन्स मेरे फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट में थे या टू एक्स हो गए थे, जैसे इथेरियम क्लासिक था, उनके अंदर मैंने प्रॉफिट बुकिंग कर ली थी अपनी हाफ, एंड उन्हीं से मैं यहाँ पे ये बाइंग ऑर्डर्स लगा पा रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर प्रॉफिट बुकिंग भी इंपॉर्टेंट होती है। भले ही प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद प्राइस उसका ऊपर चल जाए वो मैटर नहीं करता। एक्चुअल में ये इंपॉर्टेंट है कि आपने प्रॉफिट बुक करा नहीं करा, क्योंकि इन the end अगर आप प्रॉफिट बुक नहीं करोगे, अगर किसी चीज़ का प्राइस ऊपर गया है तो वापस नीचे भी आएगा एंड वो आपका फिर लॉस के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। प्रॉफिट प्रॉफिट जब ही होता है जब आप उसको बुक करते हो। इस चीज़ को ध्यान में रखा करो, दिमाग में रखा करो। अगर किसी चीज़ से five X, two X, three X profit हो रहा है तो एटलीस्ट टू एटलीस्ट अपना इन्वेस्टमेंट तो वहाँ से निकाल ही लो और वो इन्वेस्टमेंट कहीं और यूज़ कर सकते हो आप। नाउ नेक्स्ट बात करें एक और इसी कैटेगरी के प्रोडक्ट के बारे में, which is म्यूबी कॉइन। म्यूबी कॉइन को हमने देखा था रिसेंटली काफ़ी बुलिश देखने को मिला था, बट इसकी हाइप कहीं ना कहीं खत्म बिल्कुल हो चुकी है। अभी करंटली ये यहाँ पे फॉल कर रहा है। मेरे हिसाब से एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है म्यूबी कॉइन के लिए यहाँ पे, जो मैं मार्क करके जा रहा हूँ, ठीक है। इस लेवल के ऊपर मैंने एक बाइंग ऑर्डर लगा रखा है, zero point zero six three seven five dollar का ये लेवल है। यहाँ पे मैंने एक बाइंग ऑर्डर प्लेस करा हुआ है, क्योंकि मुझे लगता है कि प्राइस अगर यहाँ पे आया तो यहाँ से एक अच्छा जंप दे सकता है, बहुत अच्छा जंप दे सकता है इवन। That's why मैंने यहाँ पे एक बाय ऑर्डर प्लेस करा है। अब ये सारे कॉइन्स आपको कहाँ मिलेंगे? तो ये सारे कॉइन्स वैसे तो आपको बहुत सारे एक्सचेंजेस जैसे कि एम एक्स सी, कूकॉइन वगैरह पे मिल जाते हैं, बट प्रॉब्लम क्या आ रही है कि बाइनेंस, एम ई एक्स सी, कूकॉइन इन सबको यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा बैन कर दिया गया है। ऐप स्टोर से ऑलरेडी हट चुके हैं, इनकी वेबसाइट भी आपको बंद होती हुई दिख जाएगी एंड बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि आपके जो फ़ोन में ऐप्स चल रहे हैं उनके अंदर भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाए जब उनका अपडेट आएगा तो। दैट्स वाई मैं यहाँ पे थोड़ा शिफ्ट हो चुका हूँ बायबिट की ओर और Bitrue एक्सचेंज की ओर, क्योंकि Bitrue के ऊपर ना जो भी लो कैप प्रोडक्ट है जैसे कि म्यूबी कॉइन मैंने बताया वो आपको बायबिट के ऊपर नहीं मिलेगा, बट Bitrue के ऊपर मिल सकता है। दैट्स वाई मैंने Bitrue के ऊपर भी अकाउंट बनाया है एंड यहाँ पे भी मैं ट्रेड कर रहा हूँ। तो आप लोग भी अगर अकाउंट बनाना चाहते हो बना सकते हो Bitrue के ऊपर और बायबिट के ऊपर भी, दोनों का ही लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बायबिट के ऊपर मेजर फंड मेरा है, Bitrue के ऊपर मैं ट्रेड कर रहा हूँ। ट्रेड क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज मिल जाती हैं, बहुत सारे न्यू प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं ट्रेड करने के लिए। ऑल्सो एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, यहाँ पे कॉपी ट्रेड्स में जाके आप मेरे लिए कॉपी भी कर सकते हो मेरी ट्रेड्स को। तो अभी जाके अकाउंट बना लेना, साइन अप करना है, मेरे लिंक से करोगे तो बोनस मिलेगा and one thousand up to one thousand dollar तक का बोनस आप जीत सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर रखा है, तो अभी जाओ अकाउंट बनाओ एंड डेफिनेटली मुझे मेरा लिंक यूज करना मत भूलना ताकि आपको बोनस मिल पाए। नाउ अब आपके मैं कुछ क्वेश्चन देख रहा हूँ जो कि आपने कल वाली वीडियो के कमेंट्स के अंदर पूछे थे। अगर आपका और भी कोई सवाल हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर आप पूछ सकते हो। सबसे पहला था इथेरियम क्लासिक को लेके अपडेट दे दो। तो देखो यार, इथेरियम क्लासिक बहुत बुलिश दिख रहा है। लास्ट टाइम जो मैंने बाइंग करी थी वो इस रेंज के अंदर करी थी और बहुत बार बताई भी थी, जहाँ से ऑलरेडी पचास परसेंट का पंप हमें इसके अंदर देखने को मिला था।
अभी फिलहाल अगर आप इसका चार्ट देखोगे तो आपको इथेरियम से भी ज़्यादा बुलिश ये देखने को मिलेगा एंड कहीं ना कहीं ये जो विक्स वाली कैंडल होती है बहुत ज़्यादा बुलिश होती है, that's why मुझे लगता है इसके अंदर एक अपसाइड मूवमेंट आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है एंड थर्टी फोर डॉलर को हिट करता हुआ ही हमें दिख सकता है। बट क्योंकि ओवर वैल्यू है मेरे बाइंग के हिसाब से तो मैं इसको बाय करने नहीं जाऊंगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो यहाँ पे बाइंग करके नीचे स्टॉप लॉस लगाया जा सकता है according to this chart. Next question था एफटीएम कॉइन को लेके, तो एफटीएम कॉइन को देख सकते हो करंटली एक अच्छे सपोर्ट के ऊपर है, बट कहीं ना कहीं यहाँ पे हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी फॉर्म होता हुआ आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो मुझे लगता है अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो काफ़ी बड़ा फॉल आएगा, तो अभी नज़र रखना। एंड अगर आपको बाइंग करनी है तो यहाँ पे बाइंग करके मेक श्योर आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे होना चाहिए, ताकि अगर ये फॉल करे बड़ा सा तो आप यहाँ पे एक बड़े लॉस के अंदर ना जाओ। बाकी आज की वीडियो में बस ये अपडेट था, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।